Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सालबाई की संधि के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, मतलब हम अभी आपको आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ा रहे हैं और इसमें हमने सीक्वेंस से मतलब कई वीडियो बनाए हैं, जैसे कि मुगलों का पतन, मराठों का पतन और आंग्ल मराठा युद्ध, पानीपत का तृतीय युद्ध और फिर जो सूरत की संधि हुई है, पुरंदर की संधि हुई, बड़गांव का समझौता हुआ, ठीक है, ये सब चीज़ें हमने आपको अच्छे से पढ़ाई हैं। तो देखिएगा एक साथ हम इन सब का विवरण देंगे आपको तो ये वीडियो बहुत बड़ा बन जाएगा, इसलिए मैं आपको बताना चाहूँगी कि यदि आपको ये वीडियो समझना है तो आपको पहले वाले वीडियो भी देखने पड़ेंगे, ठीक है। तो देखिएगा, मतलब कल हमने पढ़ा था बड़गांव का समझौता जो अंग्रेज़ों और मराठों के बीच में होता है, ठीक है। अब देखिएगा अगली ये जो संधि आती है सालबाई की संधि। तो देखिएगा जो मतलब गुजरात में कर्नल गोडार्ड और मराठों के बीच युद्ध चल रहा था। ब्रिटिश सेना के दबाव को कम करने के लिए नाना फडणवीस ने हैदर अली को कर्नाटक पर आक्रमण करने को कहा। इस पर हैदर अली ने कर्नाटक पर धावा बोल दिया, ठीक है। इसके बाद अंग्रेजों की निरंतर पराजय होती है और उनका मनोबल गिरता है, तो फिर वो क्या मराठों से संधि करने के लिए तैयार हो जाते हैं, ठीक है। और ये भी मैंने आपको बताया कि भाई जो मुगलों का पतन हुआ उसके बाद पेशवा मतलब आए और पेशवाओं के नेतृत्व में मराठों ने मतलब भारत भारत की बागडोर संभाली थी। और इसी समय के अंग्रेज़ लोग आते हैं और अंग्रेज़ों को मराठों से टकराना पड़ता है, ठीक है। तो देखिएगा यही सब हम आपको मतलब बता रहे हैं। और जो सालबाई की संधि है ये 17 मई 1782 ईस्वी को हुई थी, ठीक है। तो देखिए पढ़ते हैं सालबाई की संधि। सालबाई की संधि तो गुजरात में कर्नल गोडार्ड और मराठों के बीच युद्ध चल रहा था। ब्रिटिश सेना के दबाव को कम करने के लिए जो नाना फडणवीस है, जो एक मराठों का बहुत ही महत्वपूर्ण सरदार था, देशभक्ति सरदार था, और मतलब इसने क्या किया कि हैदर अली को कर्नाटक पर आक्रमण करने के लिए कहा और हैदर अली है वह है कर्नाटक पर धावा बोल देता है, ठीक है। नाना फडणवीस के बारे में और हैदर अली के बारे में, महादजी सिंधिया के बारे में, इन सब के बारे में हमने आपको पहले पढ़ाया है, तो वीडियोस को आप ध्यान से देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा और इतिहास विषय की तैयारी भी आपकी अच्छे से होगी। और फिर हैदर अली जब कर्नाटक पर धावा बोलता है तो उसके बाद अंग्रेज़ों की निरंतर पराजय होने लगी, ब्रिटिश सेना का मनोबल गिरने लगा और जो लार्ड जो आपका ये गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्ज है, इसने एंडरसन को मराठों से बातचीत करने के लिए भेजा। अब बातचीत के दौरान हेस्टिंग्स ने एंडरसन को और नाना फडणवीस को जो पत्र लिखे उनसे स्पष्ट होता है कि वह संधि के लिए बहुत ज़्यादा व्यग्र हो रहा था। तो 17 मई 1782 को अंग्रेजों और मराठों के बीच सालबाई की संधि होती है।
अब देखिएगा जो सालबाई की संधि है इसकी शर्तें क्या क्या थी। तो इसके अनुसार सालसेट और जो थाना दुर्ग है वो अंग्रेज़ों को मिले। अंग्रेज़ों ने राघोबा जो मतलब पेशवाओं का जो सरदार था रघुनाथ राव, इसका साथ छोड़ने का आश्वासन दिया अंग्रेज़ों ने, क्योंकि जो राघोबा है ये मतलब गद्दार था और ये अंग्रेज़ों से मिल जाता है। मैंने आपको पहले बताया है राघोबा के बारे में भी। और अब क्या है कि मराठे बार बार यही बोल रहे हैं कि आप राघोबा को छोड़ दो, तो अंग्रेज़ों ने इस संधि के अनुसार राघोबा का साथ छोड़ने का आश्वासन दिया तथा मराठों ने रघुनाथ राव को पच्चीस हजार रुपये मासिक पेंशन देना स्वीकार कर लिया। अंग्रेजों ने माधवराव द्वितीय को पेशवा और फतेह सिंह गायकवाड़ को बड़ौदा का शासक स्वीकार कर लिया। तो माधवराव सेकंड था, यह है मतलब माधवराव जो प्रथम था उसका ये पोता होता है, ये नारायण राव का बेटा होता है, ठीक है। तो अंग्रेजों ने इसको पेशवा नहीं माना था। अब क्या इस संधि के अनुसार माधवराव सेकंड को अंग्रेज पेशवा मान लेते हैं और जो फतेह सिंह गायकवाड़ था उसको बड़ौदा का शासक मान लेते हैं। बड़ौदा के जिन भूभागों पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया था उन्हें पुनः बड़ौदा के शासक को लौटा दिया। इस संधि की स्वीकृति के छह माह के अंदर हैदर अली जीते हुए प्रदेश लौटा देगा और वह पेशवा कर्नाटक के नवाब और अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध में सम्मिलित नहीं होगा, ठीक है। यदि हैदर अली समझौते के अनुसार कार्य नहीं करेगा तो महाजी हैदर अली के विरुद्ध अंग्रेजों का साथ देगा, ठीक है। सालबाई की संधि का सबसे महत्वपूर्ण महत्व ये था कि इसके बाद 20 वर्षों तक अंग्रेजों और मराठों के बीच में शांति बनी रही थी। और इससे पहले जो भी संधियां हुई हैं, सूरत की संधि मान लो, पुरंदर की संधि मान लो, बड़गांव का समझौता मान लो, इनकी शर्तों को नहीं माना गया तो छोटे मोटे युद्ध होते रहे। लेकिन सालबाई की संधि ऐसी है कि इसके बाद मतलब 20 वर्षों तक अंग्रेजों और मराठों के बीच कोई युद्ध नहीं हुआ। नाना फडणवीस के नेतृत्व में उत्तरी और दक्षिणी भारत में मराठों का प्रभाव फैलने लगा। इस अवधि में महाजी सिंधिया की शक्ति में वृद्धि हुई। अब महाजी सिंधिया कौन था? महाजी सिंधिया भी मराठों का एक महत्वपूर्ण सरदार था। तो महाजी सिंधिया और नाना फडणवीस, इन दोनों में अब क्या होता है, कंपटीशन स्टार्ट हो जाता है और पेशवा की शक्ति का ह्रास हुआ। पेशवा माधवराव सेकंड के काल में नाना फडणवीस मराठा संघ का सर्वेसर्वा बन गया था। सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में पेशवा माधवराव द्वितीय की मृत्यु हो जाती है और बाजीराव द्वितीय पेशवा की मनसब पर बैठता है। सालबाई की संधि पर हेस्टिंग्स ने जून सत्रह सौ बयासी में हस्ताक्षर करके पुष्टि कर दी, किंतु महाजी और नाना फडणवीस में मतभेद उत्पन्न हो गए। क्यों? क्योंकि नाना का सच्चा मित्र व अंग्रेजों का कट्टर शत्रु हैदर अली अभी अंग्रेजों से लड़ रहा था। अतः जब तक हैदर अली युद्ध के मैदान में था, अंग्रेजों से संधि करना हैदर अली के साथ विश्वासघात था, ठीक है। जब 7 दिसंबर सत्रह सौ बयासी को हैदर अली की मृत्यु हो गई, तब नाना फडणवीस ने 20 दिसंबर सत्रह सौ बयासी ईस्वी को संधि पर हस्ताक्षर कर दिए।
अब देखिएगा सालबाई की संधि का क्या महत्व रहा। अंग्रेजों ने मराठों से संधि करके मैसूर को मराठों से अलग कर दिया। इससे मैसूर का शासक हैदर अली मराठों की सहायता से वंचित हो गया। हैदर अली की मृत्यु के बाद उसके पुत्र टीपू ने युद्ध जारी रखा, लेकिन उसे मराठों की सहायता नहीं मिल सकी। अंग्रेजों ने मैसूर की शक्ति को सरलता से कुचल दिया। मैसूर की शक्ति को कुचलने के बाद अंग्रेज एक बार फिर से मराठों की शक्ति को नष्ट करने की ओर बढ़े। इस युद्ध से अंग्रेजों को इस बात का पता चल गया कि मराठा शक्ति में आपसी फूट है, जिससे वे कभी एक होकर अंग्रेजों का सामना नहीं कर सकेंगे। और हम आपको स्टार्टिंग से ये बताते आए हैं कि मराठों में काफ़ी मतभेद थे, आपसी मतलब मतभेद थे। और मतलब जैसे आप राघोबा को ले लो तो वो मतलब अंग्रेज़ों की ओर मिल जाता है। ऐसे ही मतलब कई ऐसे मराठा सरदार भी होते हैं जो अंग्रेज़ों से मिल जाते हैं और यहाँ के जो कमियाँ हैं वो मतलब अंग्रेज़ों को पता चल जाती हैं, जिससे मराठे युद्ध में हारे थे, अंग्रेज़ों का सामना वो अच्छे से नहीं कर पाए थे। ठीक है, तो ये आपका था सालबाई की संधि का महत्व है। तो इसी प्रकार से जो एक इतिहासकार है स्मिथ, उन्होंने बोला कि सालबाई की संधि भारत में अंग्रेज़ों के लिए बहुत महत्वपूर्ण सिद्ध हुई। क्यों? क्योंकि इसने भारत में अंग्रेज़ों का प्रभुत्व स्थापित कर दिया और इसके बाद 20 वर्षों तक अंग्रेज़ों मराठों के बीच शांति बनी रही। स्मिथ ने इस संधि का महत्व आवश्यकता से भी ज़्यादा बताया है। और वैसे देखें तो मतलब यह जो संधि है ये अंग्रेज़ों की असफलता को सूचित करती है। अंग्रेज़ों ने इस संधि के पहले जो कुछ प्राप्त किया था वह सालसेट को छोड़कर सब कुछ खो दिया उन्होंने। इस संधि ने पेशवा की स्थिति को मतलब बहुत ज़्यादा सुदृढ़ बनाया। महाजी का महत्व इतना अधिक बढ़ गया कि वह मैसूर पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने लगा। अंग्रेजों ने शाह आलम के मामले में हस्तक्षेप न करने का वादा किया और जिसके कारण शाह आलम पर महादजी सिंधिया का प्रभाव बढ़ गया और शाह आलम ने महाजी को मुगल साम्राज्य का वकील ए मुतलक नियुक्त किया। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सालबाई की संधि द्वारा अंग्रेजों का प्रभुत्व नहीं बल्कि मराठों के प्रभुत्व में वृद्धि हुई। अंग्रेजों और मराठों के बीच अब जैसे हमने बताया कि भाई 20 वर्षों तक जो शांति व्यवस्था थी वह तो बनी रही, और लेकिन ये जो शांति व्यवस्था है ये सालबाई की संधि के से नहीं बनी रही, बल्कि अंग्रेज उत्तर भारत में दूसरी समस्याओं में उलझ गए थे, जिससे वे मराठों की ओर ध्यान नहीं दे सके। इस युद्ध में मराठा संघ की दुर्बलताएं तथा सैन्य संचालन के दोष भी प्रकट हो गए और मराठे किसी एक स्थान पर डटे रहकर अंग्रेजी फौजों को पराजित नहीं कर सके। ठीक है, तो ये मतलब ये सौ बातों की एक ही बात है कि भाई मराठों में एकजुटता नहीं थी, उनमें कोई ना कोई ऐसा सामने आ ही जाता था जो अंग्रेज़ों का साथ दे रहा था, और अंग्रेज़ ऐसे थे जो बातें ले लेते थे लेकिन वो पीछे से चाल चलते थे, पीछे से वार करते थे। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने पढ़ा सालबाई की संधि के बारे में। आगे हम आपको आ, मतलब और भी इतिहास से इतिहास से महत्वपूर्ण और भी चीज़ें आपको पढ़ाएंगे, तो बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।